दो फ्रेंड्स एक दूसरे के साथ एससे रिलेशनशिप स्टार्ट करते हैं जिसमें कोई भी कमिटमेंट नहीं कैसे रिलेशनशिप टिक पाई की आगे क्या होगा यह हम आज की मुवी फ्रेंड्स विद बेनिफिट्स यह 2011 की एक रोमेंटिक होलिवड मुवी में हम देखेंगे अगर आपको एकस्पलेंशन अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बीना किसे दरीके एकस्पलेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में गारेक्टर डिलन को देख सकते हैं डिलन एक ब्लॉगर था और उसके एक कमपनी भी थी अपनी काम की वज़े से अपनी गल्फरेंड को टाइम नहीं दे पाता एक दिन जब वो मुवी देखने के लिए जाने वाले थे इस वर भी डिलन बहुत ही लेट हो गया जब वो अपनी गल्फरेंड सी मिला तो उसे वो ब्रेक अप कर लेती है कहती है तुम हमेशा आपने काम पर इध्यान देती हो मुझ पर तुम्हारा कभी भी फोकस नहीं होता इससे के पैरलल में हम हमारी और एक मैन गैरेक्टर को देखते है इसका नाम में जेमी जेमी के बॉइफरेंड ने भी आज उसके साथ ब्रेक अप कर लिया कहा कि तुम बहुत ही इमोशनली अनेवलेबल हो एक्च्वल में जेमी ये रोमेंटिक मुवीज देखती है उसे हमेशा लगता है उसे बचाने वाला प्रिंच चार्मिंग आने वाला है उसके लिए सिंग करेगा उसके लिए डांस करेगा ये सारी चीज़े बहुत ही कमिटमेंट लेती है और एक commitment करने वाला Jamie को अब तक कोई भी मिला नहीं है इन दोनों के break up के बाद इन दोनों बहुत ही hurt हो चुगे थे decide करते हैं कि अब कभी भी date नहीं करेंगे actual में Jamie नियॉयोक में रहती है और डिलन एले में इसके बाद तुरन नेकसिन में हम देखते है डिलन एले से नियॉयोक में आ रहा था उसे एक अच्छे जॉब की ओफर आई थी और यह ओफर जेमी की वज़े से आई है actual में Jamie की freelancer HR consultants है जेमी कंपनी को अच्छे employees शाहिए होती है इनका contact होने दे देती है इसी वज़े से Jamie ने डिलन को contact किया था अब जॉब इंटर्वी देने के लिए डिलन नियॉयोक में पहुचा जेमी वहाँ उसका welcome करने के लिए जेमी को लगता है कि अब डिलन को GQ magazine में काम करने के लिए मिलेगा यह उसके लिए बहुत ही बड़ी opportunity है पर डिलन को इसका seriousness नहीं था उसके live बहुत ही अच्छी थी और LA भी उसे पसंद था जेमी नहीं कहा कि New York based है तुम्हें इसे opportunity कभी भी नहीं मिलेगी इतनी बड़ी company में काम करना है बहुत बड़ी opportunity है डिलन इंटर्वी देकर रहा है और उसे job मिल भी जाता है पर अभी भी उसे New York में रहना है या नहीं इसे लेकर वो sure नहीं था जेमी नहीं कहा कि मैं तुम्हें दिखा कर रहूंगे कि New York कितना best है वो फिर उसे Brooklyn Bridge के पास एक बार मिलेकर आई यहाँ पर डिलन एक celebrity से भी मिलता है पर उसे उतना अच्छा नहीं लगा यह बाद जेमी को पता थी तो जेमी नहीं उसे पुछा तुम यहाँ पर जॉब ले रहे हो इसके बारे में तुम्हारे फादर क्या कहींगे डिलन गयता है मैं हमेशा लाइफ में जो भी करू वो अच्छा ही करूँगा यह मेरे फादर को हमेशा लगता था मुझे बाद प्राउड होते है इसके बाद जेमी डिलन को टाइम स्क्वेर में लेकर आई वहाँ पर सब लोग एक सिंक्रोनाइजेशन में डांस करने लगते है जेमी ने का इतनी बड़ी सीटी में लोगों का अकिला न लगे तो इसलिए सब मिलकर यहाँ डांस करते है उन्हें लगता है कि किसी चीज़ का वो पार्ट है यह सारी चीज़े देखकर डिलन ने भी डिसाइड कर लिया क्या वो नियॉयोक में रहेगा डिलन ने फिर अपना जॉब जॉइन किया सबके साथ वो बहुत ही फ्रेंडली था उसका एक नाया फ्रेंड बनता है जिसका नाम है टॉमी डिलन के ओफिस में इस जॉब का कॉन्टरेक्ट साइन करवाने के लिए जेमी आई हुई थी ये एक वनियर कॉन्टरेक्ट है पर फिर भी डिलन छोड़ का जा सकता है पर जेमी कहती है कि ऐसा करना मत अगर तुम छोड़ का चलेगे तो मुझे कोई भी बोनस नहीं मिलेगा बात करते करते डिलन जेमी से पूछ लेता है मैं सिर्फ as a friend तुम्हें पूछ रहा था इसके बाद फिर ये दोनों लंज के लिए आए बाते करते करते अपने previous break up के बार में बात करने लगते है उनके ex-partners को उनके बार में क्या लगता था इस सारी चीज़े एक दूसरे को उनोंने बता दी ये हमेशा एक दूसरे के साथ बहुत ही honest रहते है इस वज़े से इनकी friendship strong हो जाती है जेमी ने कहा कि कल रात मेरे घर पर party है जहाँ पर तुम और भी friends बना सकते हो डिलन भी इस party में पहुँच गया बहुत सारे मजे करता है इसके बाद ये दूनों एक दूसरे से मिलने लग गए थे एक राट डिलन जेमी के घर पर movie देख रहा था जैसे कि हमें पता है ये जेमी को romantic movies बहुत ही अच्छी लगती है डिलन कहता है कि सारी movie एक ही type की होती है इन movie में relationship के लिए लोग कितना सब कुछ करते है किसे से प्यार करना इतना complicated होना नहीं चाहिए जेमी भी इस बात से agree करती है को कहती है कि आदमी की physical needs होती है उसे complete करने के लिए हमें इतना सब कुछ नहीं करना चाहिए डिलन कहता है कि जैसे हम किसी के साथ tennis कहलते है उसी तरीके से ये भी चीज़े होनी चाहिए दोनों को एक गंसे बहुत ही अच्छा लगा तो डिलन जेमी से बुच्छता है कि तुम्हें tennis कहलना है इसका मतलब है बिना किसी commitment के साथ डिलन उसके साथ physical relationship रखना चाहता था जैमी कहती कि ऐसा कैसे कि हम एक दूसरे से attracted भी है इन दोनों ने एक दूसरे को no diss किया और हो realize करते है कि दोनों attractive है और इसके बाद इस दोनों intimate हो गए इनोंने कसम ली थी कि इनकी relationship सिर्फ physical रहेगी कोई भी emotions involved नहीं होंगे यह हमें शाचे friends रहेंगे और कोई भी problem नहीं आएगा इस रात के बाद कुछ दिन बीच जाते है दोनों की बीच में ज़रा awkwardness था तो एक दिन जैमी ही डिलन के office में आके दोनों ने इस issue पर बात की उन्हें लग रहा था कि शायद जो भी हुआ इस वज़े से इनकी relationship में awkwardness आ चुका है डिसाइड गरते हैं कि ऐसा फिर से कुछ भी नहीं करेंगे पर एक दूसरे से दूर रह नहीं पाए और फिर से intimate हो जाते है एक दिन जब वे साथ है तब ही आचानक से जेमी की मदर आ जाते है जेमी ने मदर को situation समझाए और मदर को बाद अच्छी लगी एक्च्वल में जेमी की मदर ने भी कभी भी commitment नहीं की थी उसका divorce हो जाने के बाद वो कभी भी settle नहीं हुई थी एक जगा पर वो टिकती भी नहीं थी इसके बाद नेक सिन में हम देखते है कि डिलन और टॉमी जब हैंग आउट कर रहे थे तब डिलन ने उसे जब जेमी के बारे में बताया तो टॉमी कहता है कि तुम्हारे relationship कभी भी work नहीं करेगी लड़कियों का इन सब चीजों को देखने का नजरिया बहुत ही अलग होता है वो तुम से कुछ भी कहा है पर वो कुछ अलग चीज ही चाहती होगी अब ज़रा टाइम गुजर चुका था तो एक दिन जेमी रियलाइस करती है कि उसे फिर से डेट पर जाना है उसने भी पाग में और एक लड़के को नोटीस किया इस बार जेमी ने जाकर उसे अप्रोच किया वो एक डॉक्टर था और जेमी उसके साथ डेट पर जाने वाली थी वो दोनों फर्स डेट पर गए एक दूसरे को बहुत ही अच्छे लगते है डॉक्टर का नाम था पारकर और पारकर को जेमी के साथ उसके घर पर चलना था पर जेमी उसे कहती है कि मेरा एक रूल है पाज डेट तक मैं किसी को भी घर पर नहीं ले जाती उसने उसे बताया कि मैंने इमेजिन किया है कि मेरे भी लाइफ में मुवी जैसा एक हिरो आएगा मैरा एक प्रिंस चार्मिंग अब जब जेमी और पारकर डेट करने लग गए थे तो डिलन का ज़रा अकेला महसुस होता है उसे मिस करता है उसने दुसरी लड़कियों के साथ डेट पर जाने का ट्राइ किया पकड लिया तो बहाने बनाता है जेमी बहुत हर्ट होके जेमी को बुरा लगा तो पारकर कहता है जो प्रिंस चार्मिंग तुम्हें अपनी लाइफ में चाहिए वो मैं नहीं हूँ वो उसे इतना टाइम और अटेंशन नहीं दे सकता इसी बात पर उनका ब्रेक अफ हो गया ये सब बात जो जेमी डिलन को बताती है डिलन कहता है कि उसे भूल जाओ वो बहुत ही घटी आदमी था जेमी को चीरफ करने के लिए उसे जो पेंटिंग अच्छी लगती थी ये डिलन ने बाई कर ली थी जेमी को ये बेंटिंग बहुत अच्छी लगी जब वो घर पर आये तो उसकी मदर अचानक से फिर से चली गई थी हॉलिडे था तो जेमी और उसकी मदर एक साथ टाइम स्पेंट करने वाले थे जेमी को बहुत ही बुरा रगता है डिलन को जब ये बात पता चली तो कहता है तुम मेरे साथ मेरे घर पर आ सकती हो वैसे भी तुम घर पर बहुत ज़ादा बोर हो जाओगी उसने डारेक्ट ले दिकिट बुक कर ले और उसे घर पर लेकर आता है डिलन के घर पर उसके फादर के साथ उसकी सिस्टर भी रहती है ये सब एक दूसरे से इंट्रोड्यूस हुए डिलन के फादर और उसकी सिस्टर एनी को जेमी बहुत अच्छी लगती है यहाँ में पता चलता है कि डिलन के फादर को अल्जाइमर था इस वज़े से सारी चीज़े वो भूल जाते थे वो बहुत ही ज़ादा embarrassing चीज़े करते थे वो अब जो भी चीज़े करते कभी-कभी अपने पैंट पहनना भी भूल जाते यह सब चीज़े डिलन को ज़रा uncomfortable लगती है वो इससे embarrassed हो जाता है slowly slowly Jamie और Annie यह दोनों bond करने लग गई थे रात में Jamie के रूम में डिलन आ गया उसके साथ रात बिताना चाहता था तो जेमी उसे मना कर देती है तो दोनों वही पर hangout करने लग गया एक दुसरे के साथ time spent करना इन्हें बहुत ही अच्छा लगता है तो डिलन ने कहा तुम मेरे life में आई यह मुझे बहुत अच्छा लगा जेमी कहती कि तुम मेरे लिए बहुत ही special हो यह बात करते करते दुसरे के साथ intimate हो जाते है रात में जब डिलन जेमी के रूम से बाहर निकल कर अपने रूम में गया तब एने ने बात notice की थी अगली रात डिनर करते वाट डिलन के फादर को अचानक से अपनी wife की याद आके उनको already divorce हो चुका था तो इस बात से उसके फादर बहुत ही upset हो गय डिलन को जिस बहुत ही embarrassing लगी थी इसके बाद next day जब डिलन जेमी को CT दिखाने के लिए लेकर गया तो होल्रूर साइन पर बैठ जाते है डिलन डर रहा था पर जेमी उसे जबर्दस्ती लेकर गई उससे कहते कि तुम्हें अपने फादर को लेकर embarrassed नहीं होना चाहिए लोग उने क्या समझते है ये चीज इतनी ज़ादा matter नहीं करती वो तुम्हारे फादर है और तुम्हें उनी नजरों से उन्हें देखना चाहिए डिलन को ये भी बात सही लगी जिस साइन पर वो थे यहाँ बैठना allowed नहीं था तो पुलिस उने पकड भी लेते है बैचारा डिलन हाइट से डरता था तो इस वाजे से भाग भी नहीं पाया इनका वेकेंड ऐसे ही बहुत ही अच्छे से जा रहा था तब एक दिन एनी डिलन से बात करती है कहती है तुम दोनों के बीच में चल कह रहा है मैंने नोटिस किया तुम एक दूसरे के लिए बहुत ही परफेक्ट हो डिलन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम दोनों सिर्फ फ्रेंड है और वैसे भी वो बहुत ही जादा डामेज़्ट है वो मेरे साथ रिलेशन्शिप में नहीं रह सकती ये सारी बात जेमी ने सुन ली थी उसे बहुत ही अपसेट लगा रात में उसने फ्लाइट कर ली और वैसे गुस्से में वहाँ से चली जाती है डिलन में न्यूयोक आया अपना काम कंटिनू करता है पर उसके जेमी से कुछ भी बात नहीं होती है उसे पुरी तरीके से इंग्नोर कर रही थी कुछ भी कॉल्स नहीं उठाती है एक दिन जेमी को एक कंपणी की रिक्वार्मेंट आए वो डिलन को किसी भी हाल में हायर करना चाहते थे जेमी फिर भी डिलन को कॉंटेक नहीं करती जेमी को पता था कि जेमी हमेशा एक टाइम पर खाजा दिया बिल्डिंग के रूप टॉप पर तो उसे टाइम पर वो भी उसके पास भोच गया उसे बुछता है कि तुम मुझे अवाइड क्यों कर रही हो जेमी ने कहा कि मैं एमोशनली एनवलेबल हूँ हम दोनों कभी पर एक साथ नहीं रह सकते डिलन कहता है कि वो सारी चीज़े सिर्व मेरे सिस्टर से खेरा था उसका कुछ भी जादा मिनिंग नहीं है जेमी कहती कि तुमने मुझे कभी भी सिरियसली लिया ही नहीं उसे एक्चुल में डिलन के लिए फिलिंग्स आ गई थी ये बात डिलन रियलाइज नहीं कर पाता उसे इस तरीके से खोने के बाद उसे बहुत बुरा लगता है जेमी को अच्छे लगने वाली रोमेंटिक मुवी जो उसे अच्छे नहीं लगती थी ये भी उसे मिस करते हुए देख रहा था जिस कंपनी ने पहले जेमी को कॉन्टाक किया था वो ही डारेक्ली डिलन को कॉन्टाक कर लेती है डिलन जाकर उसके साथ मिटिंग कर आया तो जेमी कोई बात पता चलने के बात उसे कन्फरेंट करने के लिए उसके पास भोच गई उसे कहती है तुम्हारा कॉंट्राइट है तुम इस तरीके से छोड़ कर नहीं जा सकते है डिलन कहता है कि मैंने सिर्फ एक ही मिटिंग की थी पर अगर सचुज में जॉब छोड़ कर जा रहाऊंगा तुम इस तुम्हारा बोनस का चेक में लिख कर जाऊंगा फिर से इन दोनों का जगड़ा हो जाता है हम देखते हैं कि आनी को ज़रा बहार जाना था तो कुछ दिनों के लिए डिलन के फादर उसके पास आकर रहने वाले थे जेमी की मदर भी अब वापस आ गई थी एक दिन जब एंगाउट कर रहे थे तो सारी सिचुएशन देख कर गयती है तुम सिर्फ डरती हो मेरी मिस्टेक्स फिर से रिपीट नहीं करना चाहती है तुम जो यह सब बात कहती हो तुम प्रिंस चार्मी ही चाहिए मूवी जैसा एक हिरो चाहिए पर एक्चुल में तुम यह सब चीजे नहीं चाहती तुम एक स्टॉंग पार्टनर चाहिए जो तुम्हारे साथ पूरे वर्ल्ड पर कबजा कर सके मदर को भी लगता था कि डिलन उसके लिए परफेक्ट है नेक्सिन में डिलन के फादर उसके पास पहुच गए थे एरपोर्ट पर लंच करते है तो भी उसके फादर ने अपनी पैंड निकाल कर बाजू में रग दी इस बात से पहले हो इंबारस्ट हो जाता पर जेमी ने उससे जैसा कहा था कि अपने फादर से तुम्हें इंबारस नहीं होना चाहिए तो डिलन ने वेसा ही किया उसने भी अपनी पैंड निकाल दी उनने फादर के साथ लंच करता है लोग क्या करेंगे इसका उसे फरक नहीं पड़ता लंच करता है उसके फादर अचानक से किसी लड़की का नाम लेने लग गए डिलन कहता है कि वो लड़की कौन थी फादर ने कहा कि मैं जब यंग था तब वो मुझे मिली थी वो मेरे लाइफ का प्यार थी मैं कभी भी उसे भुला नहीं पाया शायद उसी वचे से तुम्हारी मदर ने मुझे डिवास ले लिया फादर पहले ये सब बात नहीं कर सकते थे पर वो कहते हैं कि लाइफ बहुत ज़्यादा शॉर्ट है तुम्हें इस तरीके से उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए ये सुनकर डिलन ने रिलाइस किया कि वो कितना जेमी से प्यार करता है वो डिरेक्ली जेमी से मिलने के लिए निकल पड़ा जेमी आज राद उसकी मदर के साथ कही जाने वाली थी और उसकी मदर वहाँ पोश्चती नहीं डिलन जेमी की मदर के साथ बात की थी बहुत ही जादा प्यार करता हो जैमी कहती कि मुझे सब लोगों के सामने किस करो और डिलन ने भी यह किया इसे के साथ इनकी एक स्ट्रॉंग रिलेशन्शिप स्टार्ट हुई अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुविस लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुई के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया